पर फिर गेर गिरी क्यों हो है? हो सकते है कि उस वक्द बीपिलो होने की वज़ा से चक्कर आ गया हो, बेहतर है कि आप इन्हें अराम करने दे. कि आपको फिर्वादय तक छोड़ देता हुआ है कि तुमने तो अमी से कुछ नहीं कहा है, मैंने क्या कहना है, अलावजय मेरे पीछे नहीं बढ़ा थे। कि तुम्हें एक बात भी मेरा ख्याल नहीं आया ना सुनिया, घलती भी की और छोड़की भी चले गए, मैंने कौन सी घलती ही है? जानती हो तुमने, देखे हमजा, अगर आपको दुबारा ये बात करनी है तो आप रहने दें, और आपको मुझे लेने भी नहीं आना चाहि झाना इनको आ καकूलत नहीं आपणे है। स्वें जाने ये तुम्हे दिल मेरे दिल में तुम्हें ज्ली कुछ जानती है कि उस्वोख, देमूर. आपको घ्गि भी मेरे घालना सूरूंदा ही। मैं आपको बताया तो है कि उसके और मेरे दरमयान कुछ नहीं था और ना ही कभी होगा, इत्मे नान कर ले मुझे तुम पर पहले यकीन कर लेना चाहिए था मुझे शक्त नहीं करना चाहिए था तुम पर लेकिन क्या करो मुझे बुसा गया था उसको तुमारे पें करीब करेड़ा, और अपर मारीए की अंगेजमेंट, पर शुरू हो गया अप अगर आपको ये बात करनी है नो तो उसे बहत्र आप उसे बात ही ना कर आँगे, अगर बात नहीं करेंगे तो खत्म कैसे होगी आप बात खत्म कर रहे हैं जो तो लग रहे हैं शुरू कर रहे हैं हमेशा के लिए खत्म करना चाह रहा है अज़ा चलो आज के बाद वो हमारी कॉमनिसेशन में भी नहीं आएगा और नहीं हमारे दर्मियान यह दिन हो गए थे एक कॉल भी नहीं की नहीं आई होगी मैं याद तुमने की आप हिसाब रख रहे थे तुमसे कम बराबर हम दोनों बराबर हैं महबबत में और ज़िद में भी मैंदा ज़िद नहीं करना वरना हम दोनों हार नहीं मानेंगे हमजा आपको पता है ना मैंने आपको तूट कर चाहा है और मैं आपसे बहुत महबबत करती हूँ